sidharth malhotra है one of the hottest heroes of Bollywood और उनकी शुरुआत बॉलीवुड में हुई थी स्टूडेंट ऑफ the year के साथ, जिसमें उनके ऑपोजिट थी आलिया भट्ट। कॉफी विद करण में आलिया ने कहा था कि बिटवीन वरुण एंड सिद्धार्थ वो सिद्धार्थ को डेट करेंगी क्योंकि वो लॉयल रहेंगे, पर तब सिद्धार्थ ने ये बात सीरियसली नहीं ली थी। फिर कुछ टाइम बाद ही खबरें आने लगी कि सिद्धार्थ और आलिया एक दूसरे को डेट करने लगे और वो अपनी दूसरी फिल्म कपूर एंड सन्स की शूटिंग के दौरान पास आए। फिर क्या था, दोनों हर जगह साथ में दिखने लगे। हालांकि दोनों ने एक्सेप्ट नहीं किया कि वो दोनों हैं रिलेशनशिप में, पर सच सबके सामने था। आलिया ने अपने दूसरे कॉफी विद करण के एपिसोड में कहा कि वो जितना चाहती थी उनको अपने पार्टनर से ज्यादा ही मिला। इनफैक्ट वोग मैगजीन के सल्ट्री फोटोशूट में दोनों की केमिस्ट्री जच रही थी। पर कमाल आर खान ने आलिया के ऊपर किया एक भद्दा comment. Alia looks so bacchi in panty but still some people keep forcing her to wear it, he wrote. जिस पर सिद्धार्थ ने दिया उनको मुंह तोड़ जवाब, sir we also try very hard to tell you to shut up but you keep tweeting. इससे पता चलता था कि सिद्धार्थ कितने प्रोटेक्टिव है, पर इनकी खुशी ज्यादा नहीं टिकी और खबरें आने लगी कि दोनों के बीच अनबन होने लगी। कुछ लोगों का कहना था कि सिद्धार्थ डोमिनेटिंग थे और ये बात आलिया को नहीं पसंद थी, और कुछ लोगों का कहना था कि जैकलिन से जेंटलमैन के सेट्स पर नजदीकियों की वजह से आलिया को प्रॉब्लम थी। असल वजह क्या थी किसी को नहीं पता चल पाया, पर फाइनली दोनों का ब्रेकअप हो गया। दोनों ने एक दूसरे के बारे में मीडिया में ज्यादा तो कुछ नहीं कहा, पर सिद्धार्थ ने कहा, Of course we started our journey together. We have done two films. Varun, Alia and I have a deep connect. We have shared many emotions and experiences together. So the bond will always remain. Alia ने भी कॉफी विद करण में बातों बातों में सिद्धार्थ का नाम जैकलिन और कियारा के साथ जोड़ दिया, ये कि सिद्धार्थ को उन दोनों के साथ हुकअप करवाएंगी। आउच! कहीं ना कहीं आलिया ने ये सिद्धार्थ के अफेयर्स पर मोहर लगाई और सिद्धार्थ ने भी इंटरव्यू में कहा कि उन्हें आलिया और रणबीर के रिलेशनशिप से कोई दुख या तकलीफ नहीं है। इवन रिसेंटली सिद्धार्थ और आलिया एक साथ दिल्ली गए थे पीएम मोदी से मिलने, जिससे पता चलता है कि भले ही ये दोनों एक्सेस हो पर दोनों एक दूसरे को टॉलरेट कर सकते हैं और क्या पता दोनों फिल्मों में फिर से साथ दिखे। आपका क्या कहना है इस लव स्टोरी के बारे में, हमें कमेंट्स में जरूर बताएं।